कि नमस्कार मैं साकेत आप देखरो हिट में 05 काफी दिनों के इंतजार के बाद फाइनली वो डेट आ गया जिसे सुप्रीम कोट का फाइनल वर्डिक्ट लोड मोरेटोरियम और इंट्रेस्ट वे आफ फे जो उनका फैसला था इसको सुप्रीम कोट ने अभी तक सेव करके र कि आपके लोन एकाउन को अभी डाला जाएगा या नहीं डाला जाएगा इस पर सारा फैसला जो आने वाला है उसका डेट सामने आ गया तो फाइनली सुप्रीम कोट ने यह बताया कि अगले सुक्रवार को जितने भी केसे से करीब 22 केसे से उन पर फैसला बाइस जो 22 केसे उन पर फैसला अगले सुक्रवार को आपके सामने आ जाएगा क्योंकि पब्लिक बहुत दिनों से वेट कर रहे थे कि सुप्रीम कोट कब अपना फैसला देगा इनका वेट करने का मेन कारण है था कि जो रिकवरी एजेंट है वो काफी जादा अपने कस्टमर को परिशान कर रही है क्योंकि बैंक को कहना है कि जब तक सुप्रीम कोट का इंट्री मोड़र चल रहा है क्योंकि सुप्रीम कोट ने अभी किसी भी लोन एकाउंट को डी ग्रेडिया एंपीय में डालनी की अनुमती नहीं दी है क्योंकि जब तक अनुमती नहीं मिलेगा तब तक बैंक की classify नहीं कर सकते कि किस account को NPA में डाला जाए और किस account को NPA में नहीं डाला जाए जिससे बहुत जीशादा परशानी होगी अगर सूप्रीम कोट आज यह entry मोडर हटा लेता है तो 100 में से 70 account NPA में चले जाएंगे और बैंकों उने बताया है कि उन पर करिब एक लाग बीस हजार करोड तक का अतिरिक्त बोज्ज इसमें उन्हों ने बताया है कि उनकों कितने पैसे भरने पड़ेंगे कितना बैंकों को नुकसान हो रहा है इन सबी के petition बठालने के बाद Supreme Court ने finally अपना फैसला अगले सुक्रवार तक के लिए टाल दिया है Supreme Court ने clear बताया है कि अगले सुक्रवार को moratorium extension पे उन्हें सारे पक्षों की बात सुनी और Supreme Court ने clear बताया कि अगले सुक्रवार तक जो लोग इतने दिनों तक इंतजार कर रहे थे वह एक सब्ता और इंतजार करें अब सुप्रीम कोट एक सब्ता के बाद आपको मोरेटोरियम देगी या नहीं देगी उसका फैसला अगले कुरबार तक आजाएगा और एक बात और अभी तक सुप्रीम कोट ने में एक फीये पील में नहीं डाला जाएगा तोमिद करते वीडियो आपको उच्छा लगा तरफ लाइक के जगा सब्स्क्राइ ow